अगर आप किसी भी डिस्ट्रिक्स के रहने वाले हो आप अपलाई कर सकते हो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं पहली बाइस चैनल पर विजिट करें तो देखिए जारखंड के ब्लोक वाइस वेकंसी है जिसमें आपको सबसे पहले नमबर बता रही हूं अगर अगर आप अपलाई कर सकते हो बताती हूं इसमें आपको एस लिमिट क्वालिफिकेशन पेस्केल और यहां पर पोस्ट के बारे में सबसे पहले नमबर पर जो पोस्ट दिया गया है वो यहां पर देखिए मेडिकल ओफिसर के लिए पोस्ट है जिसमें की 23 से लेके 35 यर तक अपल तो आप यहां पर अपलाई कर सकते हो बात करते हैं सेकेंड फोस्ट जो है वो फार्मसिस्ट के लिए है जिसमें की 21 to 30 यर होता है तो आप यहां पर अपलाई कर सकते हैं सेलरी की बात करते हैं तो 5200 से लेके 20,200 तक आपको पे दिया जाएगा आपका पेस्केल इसमें बात क सकते हैं आप मैट्रिक पास भीफोर नाइटीन नाइटीफोर से होने चाहिए तो आ हैं आप एप्लाई कर सकते हो थर्ड पोस्ट की बात करते हैं तो एसिटेंट कंप्यूटर प्रोग्रामर के लिए है जिसमें की 21-30 तक आप एप्लाई कर सकते हैं 9300 से लेके आपका जो है 34800 आपको दिया जाएगा बात करते हैं कंप्यूटर तो M.C.A. होता है या फिर V.E.B.T.E.C. कंप्यूटर साइन्स से इंफोर्मेशन टेक्नलोजिस होता है तो आप एप्लाई कर सकते हो उसके बात करते हैं 4th post की 4th post हमारा जो है श्वेनी चेसल इसक्रेक्टर के लिए है जिसमें की 21-35 यर आप होते हो तो आप एप्लाई कर सकते हो स्पेस केल की बात करते हैं 5200 से ले और डिप्लोमा एंश एनिट्रेशन से भी होता है तो आप यहां पर अप्लिकेबल होते हो बात करते हैं फिफ्ट पोस्ट जो कि असे ट्रेंट टीचर के लिए है इसमें एज की बात करते हैं तो यहां पर दिखें 21 to 30 यर होता है तो आप अप्लाई कर सकते हो सेलरी सेम वही 5200 टू 20,200 आपको दिया जाएगा बात करते हैं सीटेट स्टेट टेट अगर आप क्वालिफाइड होते हो प्राइमरी एजुकेशन वीथ प्राइमरी लेवल एक्जाम पास्ट यानि कि आपका जो है 10 प्लस तू 50 परसंट के साथ साथ कोई भी ऐलिमेंटरी एजुकेशन जैस बाद हम बात करते हैं यहां पर 6 पोस्ट जो की LGC के लिए है यहां पर यह हमारा जो है 21-30 एर सेम होई है पे स्केल भी सेम होई है आप बात करते हैं यहां पर देखिए जो हमारा क्वालिफिकेशन तो इंटर्मीडिय तैल प्लस तू फ्रों रिकोगनाईज उनिवर्सिटी यहां पर टाइपिंग भी 35वर्ट पर मिनिट हिंदी एड इंग्लिफ जो है 35 वर्वर्ट मिनिट इंग्लिफ होता है तो आप यहां पर अपलाई कर सकते हैं computer knowledge आपका जीजरेवल है उसके बात करते हैं सेवेंथ पोस्ट जो की इलेक्टरिशन के लिए है इसमें वहीं एज होता है से वही salary होती है बात करते है qualification तक 10 तक 10 पास होए चाहिए with ITI से या फिर यहाँ पर diploma in electrical engineer होता है तो आप आप apply कर सकते हो बात करते है 8th post की तो यहाँ पर देखिए midwife के लिए है जो की same होई qualification same same होई age same होई pay scale and यहाँ पर देखिए qualification जो है हमारा metric यहने कि 10th pass होई चाहिए 45% marks के साथ 18 month का जो है annual training हमारा होना चाहिए उसके बाद यहाँ पर देखिए जो है बात करते है सफाई मजदूर के लिए जो है वो same होई हमारा age और same होई salary है qualification के बात करते है metric पास होने चाहिए और यहाँ पर देखिए सफाई वाला के लिए है जो इसमें की same होई age होता है same होई qualification होता है same होई जो है हमारा पेश्केल होता है बात करते हैं कब से कब तक apply करेंगे तो यहाँ पर देखिए हम starting date जो है यानि की online submission का starting date जो है 28 December 2022 से लेके जो है last date हमारा जो है 28 January 2023 तक apply कर सकते हो official website जो है इसका link मैं डिस्कुसर में देदूगी वहाँ जाके आप join कर सकते हो और अगर कोई वीडियो आउट हो दार comment box में comment करके मुझे से पूछ सकते हो टेलिग्राम करने के मैं डिस्कुसर में दिया वालचा का मुझे फॉलो कर लेना चलिए वीडियो अचलिए लाइक करना पहली वाइशन पर विजिट करें दूस्क्राइब करें दूस्क्राइब क